दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही सॉफ्ट और मुँह में एकदम से घुल जाने वाले दही बड़े। और आप इसमें ध्यान से देखिएगा, मैं छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊँगी कि आपके दही बड़े बहुत ही बढ़िया और टेस्टी बनेंगे। इसके लिए मैंने दो कप उड़द की दाल ले ली, उसे अच्छे से धो के साफ़ कर लिया और उसे पानी में भिगो दिया है। उड़द दाल के साथ आप एक चौथाई कप चावल डालिए और इसके साथ ही साथ मैंने दो चम्मच तुअर दाल ली है। तो यहाँ पर आप देखिए कि मैंने दो कप उड़द दाल ली है, उसमें एक चौथाई कप हमने चावल लिया है और दो चम्मच हमने इसमें तूर दाल ली है। आप तुअर की जगह मूंग दाल का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप एक कप उड़द दाल यूज़ कर रहे हैं तो उसी हिसाब से चावल और तुअर दाल को कम कर दीजिएगा। अब इसे हमने दो घंटे के लिए भिगो के रख दिया है और उसके बाद में हम इसको अच्छे से पीस लेंगे। अब पीसते समय आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है दोस्तों, पानी अभी स्टार्टिंग में बिल्कुल नहीं डालना है। एक बार आप इसको इसी तरह से पीस लीजिए, चम्मच की मदद से उसको अच्छे से मिक्स करिए, क्योंकि ऊपर जो बिना पीसी दाल होगी उसे हमें अच्छे से मिक्स करके नीचे ले जाना है। और उसके बाद हम बहुत कम यानी कि दो दो स्पून करके इसमें पानी ऐड करेंगे, क्योंकि अचानक से पानी ज़्यादा होता ही वो बिल्कुल ही लूज हो जाएगा और फिर हमारे बड़े बिल्कुल अच्छे नहीं बनेंगे। तो धीरे धीरे करके हम इसको मिलाते जाएँगे, मिक्स करते जाएँगे और दो दो स्पून पानी डालेंगे। तो मैंने अभी दो स्पून पहले पानी डाल दिया है, अभी सेकेंड चांस में मैं इसमें तीन स्पून पानी डाल रही हूँ। बस अब इसे हम अच्छे से पीस लेंगे और एकदम फाइन हमारा जो है बैटर तैयार करेंगे। ये देखिए बिल्कुल पीस के तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं एकदम गाढ़ा बैटर है, बिल्कुल भी पतला नहीं हुआ है। इसे हम बाउल में निकाल लेते हैं। अब सबसे इम्पॉर्टेंट अगली ट्रिक वो है कि आपको भल्लों को बहुत अच्छे से मिक्स करना है। इसे इतना अच्छा फेंटना है कि ये थोड़ा फ्लफ़ी हो जाए। और फेंटते समय एक चीज़ ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसी एक ही साइड में आपको फेंटना है। ऐसा नहीं कि एक बार राइट घुमा दिया है दूसरी बार लेफ्ट घुमा दिया, एक ही तरफ इसे करना है। और फेंटने के बाद आप देखोगे किस तरह से ये पानी के ऊपर थोड़ा सा डाल के देखिए, ये जैसे अगर फ्लोट करने लगे मतलब ये बिल्कुल बन के तैयार है। अब हम पैन में ऑयल गर्म करने के लिए रख लेते हैं। ऑयल गर्म हो रहा है, उसी बीच में हम एक बार और बैटर को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इस बैटर हम डाल देंगे थोड़ा सा जीरा। अब बैटर में नमक या तो आप अभी ऐड कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट जो हम वार्म वाटर रखेंगे हल्का सा गुनगुना पानी, उसमें भी नमक डाल सकते हैं। इसमें आप ऐड कर दीजिए एक चौथाई चम्मच हींग, फिर अच्छे से फेंट लीजिए। अब जैसे मैंने कहा कि पानी हमें थोड़ा सा गुनगुना पानी तैयार करना है, उसी में मैं नमक डाल रही हूँ। जब इसमें हम बड़े भिगो के रखेंगे तो ऑटोमेटिकली वो नमक उसमें आ जाएगा। तो ये देखिए हमने अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है। अब हम छोटे-छोटे इसके इसके वड़े बना देते हैं। ध्यान रखना ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं हो, मीडियम तेल जो है वो हमारा गर्म होना चाहिए। उसके बाद आप इसमें वड़े डाल दें। मीडियम आंच पे ही हम इन वड़ों को फ्राई करेंगे। हल्के से इसको हम एक स्पून की मदद से इन वड़ों के ऊपर भी हम थोड़ा सा तेल डाल के देंगे, ताकि ऊपर वाला जो बैटर है वो भी अच्छे से फूल जाएगा और एकदम बढ़िया कुरकुरे और फूले हुए हमारे वड़े बन के तैयार हो जाएंगे। अब इन्हें आप पलट दें। ये देखिए एकदम बढ़िया कैसे फूल के एकदम मस्त क्रिस्पी हमारे वड़े बन के तैयार होने वाले हैं।
वड़े तैयार है, अब इनको निकाल लेते हैं। हल्का सा गोल्डन रंग आने देना है, ज़्यादा पकाना नहीं, और उसे हम निकाल लेते हैं। और अब जो हमने थोड़ा गुनगुना पानी नमक वाला रखा था, उस पानी में डायरेक्ट इन्हें डाल देंगे। इन वड़ों को हमें इसमें कम से कम आधे घंटे तक भिगो के रखना है। देखिए मैं आपको वड़ा खोल के दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट है, बिल्कुल स्पॉन्जी बना है। देखिए मैं दबा के भी दिखा देती हूँ, बिल्कुल स्पॉन्ज के जैसा है। बहुत ही बढ़िया और टेस्टी वड़े हमारे बन के तैयार हो गए हैं। अब हम इसके लिए दही तैयार कर देते हैं। तो मैंने एक किलो दही लिया है। दही को हम अच्छे से फेंट लेंगे, क्योंकि मेरा जो बैटर है वो भी हमने थोड़ा ज़्यादा लिया था, इस हिसाब से दही भी मैं ज़्यादा ले रही हूँ। इसमें आधा कप मैंने चीनी का पाउडर डाल दिया है और साथ ही साथ एक चौथाई चम्मच हमने इसमें काला नमक डाला है। बस इसे अच्छे से फेंट लेंगे। फेंटने के बाद अब आधा घंटा हो चुका है पानी में हमारे बड़ों को, तो अब थोड़ा सा हाथों से प्रेस करके इसका पानी निकाल देंगे और फिर इस दही में हम इस तरह से इसको डाल देंगे। आप बड़ों को सभी को इस तरह दही में डाल के आप इसको स्टोर कर सकते हैं, मतलब फ्रिज में रख लिए, बिल्कुल बढ़िया दही ठंडा हो जाएगा। फिर उसके बाद आप प्लेटिंग जब करनी है तब आप इसको प्लेट में इस तरह से निकाल लें। थोड़ा सा दही लेके इनके ऊपर, वड़ों के ऊपर भी डाल दें। अब हमें चाहिए हरी चटनी और इमली की मीठी चटनी। तो देखिए ये पुदीने और धनिए की हरी चटनी डाल दी, थोड़ी सी इमली की मीठी चटनी डाल दें, थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्च। तो दोस्तों बस ये बढ़िया, बहुत ही बढ़िया टेस्टी हमारे दही बड़े बनके तैयार है। ऊपर मैंने इसमें डाल दी थोड़ी सी बारीक नमकीन और साथ ही साथ पिकल्ड बीट डाल सकते हैं आप, चाहे तो इसमें किशमिश, काजू जो आप चाहे डालना चाहे डालें। देखिए मैं आपको बता रही हूँ कितने सॉफ्ट हमारे वड़े बनके तैयार है। तो एक बार आप भी इसे इस होली पे ज़रूर बना के ट्राई करें।